आज मेरे पास है एक आसुस का प्राइम सिरीज का मदर बोर्ड मॉडल नंबर है प्राइम H310 M CS R2.0 इसका है कुछ 1.02 तो यह बोर्ड अगर कभी भी आपके पास रिसीव होता है तो अगर इसे नो डिस्पले केस है अभी जो मेरे पास केस है नो डिस्पले का तो पॉबलम कैसे बना इसमें PCI Express का जो स्लॉट है इसमें गाफिक्स का डाला गया था और ग्राफिक्स का डालने से पहले यह वीडाूट ग्राफिक्स कार्ट पर यह बोर्ड चलता भीजी ये पॉट से पर एक graphics card डालने के बज़ाए से ये problem create हो गया है और एक चीज़ बता हूँ मतलब ये जो 100 series का motherboard 100 series से उपर का motherboard होता है ये ज्यादा तर problem आता है ग्राफिक्स कार्ड मतलब PCI Express या फिर PCI Mini स्लोट के वज़ाए से ही क्यों आता है यह ज्यादा तर लोग जो यह बोर्ड यूज करते हूं में कॉलेज का पिंसिवल जो होता है उसको ही मार डालेगा तो फर्स्ट टाइम ग्राफिक्स काट डालने के बाद यह बोड कुछ टाइम चला 10 मिनित तक उसके बाद यह आटोमेटिकली आफ हो गया उसके बाद से चलाने के बाद नो डिस्पले आ गया अभी इस बोड में एक चीज देख लो क्या हो रहा है आपको भी समझना चाहिए नहीं तो तो इस बोड को मुझे इनिहाव रिपियर करना था यह बहुत यह क्लोज पर्सन का है यह बोड पर में भी यह हो ना हो ना हो ना होने का चांसे ज्यादा है देखो टीगर दिया एक सेकेंद आफ हो गया च चल जा और एक बार चल गया है तो यह इस टट पर उत्रा है फिर से नहीं गया है यह गया बस यह यही सिम्टॉन है बोड का तो देखो मुझे तो लग रहा था कुछ हद तक यह रेडी हो जाएगा पर यही सिम्टॉन है इसका रिसेट मिसी है और बाकी जो है इसका CPU में कोई हीटिंग नहीं है मतलब अबहरम सेक्षन में यहां तक कोई काम नहीं कर रहा है अब इसका Core IC का जो इनावल है वह चेक किया इसका बहरम भी बन रहा है Core IC का इसका बरबर सही है इसका IC का जो PWM IC का जितना requirement था वह सारा में ने चेक किया वह सही है और इस बोड में यह एक ऐसा model खब बोड है देखो इसमें कोई भी protection यूज नहीं किया है मतलब जो भी हो रहा है PCS से directly connection है सारा जगा पे लब कुछ-कुछ बोड में क्या होता है company वालोंने क्या करता है वह direct connection जो होता है वह component कुछ protection के थुरू भेजता है क्यूंकि एगर बोड में किसी भी हद तक problem आया तो वह protection पहले खराब होगा उसके बाद PCS खराब होगा या PC2 खराब होगा पर इस बोड में यह एक ऐसा architecture क इसका board है इसमें कोई भी protection नहीं है इस board में आपके पास भी अगर रिचीव होता है same revision का same model का ऐसा उसका board तो आप देखना इसमें कोई भी protection इसमें यूज नहीं किया है। कोई भी protection उज नहीं है। और यहां पर एक 2.5V का coil है, यह इसके आसपास भी कोई protection बगरा नहीं डाला है। और पीशेच का supply जो यह coil से बनता है। इसमें भी कोई protection नहीं है। और यह जो Core IC है यह Core IC तक जाने के लिए कुछ voltage का protection दिया जाता है हर board में ही होता है overall Asus का board में भी आता है पर इस model पर नहीं है क्यों नहीं डाला है पता नहीं पर यह board कल तक ठीक ठीक चल रहा था पर आज अचानक graphics card डालने के बाद यह volume आया है अभी यह board में ready कर पाऊंगा की नहीं यह मुझे पता नहीं है पर देखो इतना time चलने के बाद इसका CPU बिलकुल ठंडा है पर CPU जितना heat होना चाहिए था तो बहुत ही heat हो जाना चाहिए था उससे ज्यादा heat इसका PCH हो गया है यहां पर बहुत हीट हो गया है और यह वीडियो मैं इसलिए दे रहा हूँ देखो यह वीडियो देना चाहिए मुझे जो technician हो उसका तो काम आएगा वो देख लेगा क्यों हो रहा है और कैसा type का problem आता है PCH problem होने के साथ साथ पर जो user लोग होते हैं वो क्या करते हैं कभी कबार खुद graphics card को निकालते हैं बोर्ड में जो लगा हुआ कोई भी model का बोर्ड हो और वो थोड़ा सा clean विलिन करते हैं और सीप्यो ग्राफिक्स card को खोलते हैं खोलके कुछ paste बगर अच्छे से ज्यादा तर मतलब huge paste वो chip के अ यह भाई खोल ले तू graphics card में paste डाल सिस्टम speed हो जाएगा पर डाल दिया बस कोई भी reason नहीं है paste डाल दिया कोई भी reason नहीं है खोलके इधर उधर कर दिया यह करते आज का generation का जो है यह लड़का लड़की लोग सभी करते हैं तो देखो यह अभी इसका पीच है ओबर हीट है और यह कल तक तो ठीक था बोड पर आज इसका problem आ गया है तो इसको मैं चाहूंगा भी तो fix नहीं कर पाऊंगा क्यूंकि मेरे पास इसका infrastructure नहीं है यह बोड आराम से repair हो जाएगा अगर reballing का process होता जो system infrastructure होता है बीजी बगारा तो बॉल ग्रीड रे जो मेशीन बगारा होता तो आराम से यह बोड हो जाता एक दम बिंदास पर देखो अभी हमारा जो SMD से अगर कुछ काम बनता है कि नहीं हो हम थोड़ा से try करेंगे उसके लिए क्या करना चाहिए अगर ऐसा 100 से लेके आप थोड़ा सा try कर सकते हो अभी technician के लिए बोल रहा हूं user log का लोगों के पास SMD machine बगरा नहीं रहता है तो वो बस वीडियो को देखेगा और समझ जाएगा क्या हो गया board में क्यू होता है तो graphics card बहुत ही एक important चीज है जो अगर ठीक से PCI slot में inserted नहीं होता है तो motherboard का कुछ खराब हो ना हो यह PCH ही खराब हो जाता है ज्यादा तर इंटल में PCH खराब हो जाएगा और AMD में होगा तो FCH Southbridge खराब हो जाएगा तो मेरा यहाँ पर नोस प्लास था वो नहीं मिल रहा है मुझे कहां रखा ओ यहीं तो है इसको निकाल लेते हैं और इसका पोसेस देखो हिट करने का अगर होता है तो इसी में होगा और नहीं होता है तो नहीं होगा पर हम ट्राइ करेंगे थोड़ा सा यह है इसका प्लाटफॉर्म कंट्रिलिंग हाब यह है पी सी एच ठीक है तो अभी तक यह फास्ट टाइम में खोला इसको देखो देख सकते हो यहाँ पर कोई हीट बगरह नहीं हुआ है इसका पेस्ट देखके आप यहाँ पर जो गुलू रहता है यह देखके पता चलता है इसमें तो कया करना है उपर में कुछ नहीं करना है थीक है जो भी करना है यहाँ पर करना ठीक है यहाँ पर मतलब इस पॉस्ट् McCль नहीं ऑपर है यह इस मेंगि रहे अटिया पर डालने का है आपको क्या डालना है यहाँ पर इसका उपर में फांड साइट पर बहुत अच्छे से लिकुइट देना है ठीक है बहुत अच्छे से मिन्स ज्यादातर और यह लिकुइट यह ओरिजिनल प्योर थिना रहे हैं डुको का ठीक है और यहां पर आप नॉर्मल कोई शॉप से हाडवेर का शॉप से जो मिलता है वो लूज जो लोग पर्चेस करते हैं वान लिटर आधा लिटर हाफ लिटर वही वाला थिना नहीं जाएगा यहां पर उसमें ज्यादा तर वाटर रहता है तो उससे तो नहीं होगा पर और भी घर जाएगा तो अभी देखो अभी मेरा जो है सेमडी 500 डिग्री सेल्शियस पर है और यह दो और है ठीक और इसको हम और भी उपर करें गे ताकि मैं ऐसे दिखा पाऊं तो हमें काम करना है ऐसे यह है दिखना है SMD ऐसे है इसको मैंने लिक्विड डाला है और मुझे बस करना है ऐसे करना है ठीक है इसको थोड़ा सा हिट करना है PCV के नीचे से थोड़ा सा नहीं मतलब एक टाइम होता है इसका लियूरेशन क्योंकि कभी कबर यह बन जाता है अगर देखो यह बनेगा अगर अंदर में बांड नहीं हुआ है बाल्स बगरा बान हो जाता है कभी कबर तो यह नहीं बनेगा यह चेंज करना होता है और अगर बांड नहीं हुआ है शॉट सर्किट होने के वज़ा से अगर कुछ मतलब बॉल्स में थोड़ा सा जो यह शोल्डर होता है यह इधर उधर हो जाता है तो यह फिक्स हो जाएगा और आप जब ऐसे कर रहे हो तो आप जिस हाथ से बोट को पकड़ के रखोगे वह हाथ को ज्यादा मतलब हीलाना नहीं है एकदम इस्टेविल रखना है हाथ को आपका और राइट हैंड से आप अगर आप राइट हैंड ही हो तो आराम से ऐसे राउंड पे घुमाओ हाद रखन? हाद हाद कि ए तो वीडियो में टाइम ड्यूरेशन देख लेना मैं कितना टाइम कर रहा हूं अभी तो मैं टाइम देखके नहीं कर रहा हूं पर मेरा एक आइडिया है कितना टाइम करना हो आप बस विडियो को देख लेना कितना टाइम मैं इसको हिट अफ किया नीचे से बस और नहीं करना है ऐसे दीरे से रख देना है और दीरे से रखने के बाद अभी 2 मीट तक देड में दो मीट तक इसको टाच नहीं करना है कई पर भी ऐसे बस रखना है ठीक है तो वीडियो पॉज नहीं करूंगा देर मीनित तक चलेगा ऐसे ठीक है कि आप फरवर्ट कर ले ना वीडियो को कि तो मैं वाइफोर्स लिए इसको थोड़ा सा ठंडा कर सकता हूं कि इधर में फैल लगा देता हूं थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा एक सेकंड यह बाइफोर्स लिए मैं इसको ठंडा कर सकता हूं कि ताकि टाइम बच जाए हमारा कि देखते हूं कि टंडा हुआ है पर और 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 देखते हैं दस सेगेंड वान टू थ्री फोर फाइब शिक्स सेवन एट नाइन टेन हो गया होल डाउन तो यह थोड़ा बहुत नहीं हाँ हाँ था कूल हो गया कूल हो गया यह अभी यहां पर और कुछ नहीं करना है ठीक है यह जो हिट्स है इसको मैं लगा दूँगा बस लगा दिया अब ऐसे कर सकते हैं और अभी एक भर पावर दे के देखेंगे अगर रिसेट का लिडी आ जाता है तो समझ्जा वोड हो गया कि अगर नहीं आता है तो नहीं होगा यह अगर चलो पावर दिया और प्येशन हमारा आ गया अभी टार्ण ओन करता हूं ठीक है कि नहीं हुआ कि नहीं हुआ यह लगता है इसके अंदर जो बॉल से वह बान हो जुगा है यह हीट होना चालू हो गया इंस्टेंट हीट हो रहा है काम नहीं बना अगर मतलब कुछ कुछ हीज बाल्स जो है मतलब आट दस से ज्यादा बाल्स जो है यह बान हो चुका है अगर एक दो बाल्स अगर मतलब बान होता तो यह बन जाता जिस तरह से मैंने इसको रिफ्लो किया यह बन जाता पर यह ज्यादा हद तक बॉल्स इसका मतलब बान हो चुका है इसके वजाए से यह पीपीर नहीं कर पाया अंदर में जिसके वजाए से इसका डिस्प्ले नहीं आ रहा है मतलब कोड़ जिनर नहीं होगा यहां पर देखो रिसेट मीसी है तो फ्रस्ट टाइम एक बार लिया था मतलब जब मैं वीडियो बनाने गया था एक बार इसीट लिया था ओफ हो गया पर से फस्ट में वीडियो का देखना मैंने सोचा था में भी हो जाएगा वह भा नहीं तो यह बहुत हिट हो में और कुछ नहीं है अब किसको कितना नॉलेज मिला है पता नहीं यह जो है इसको फिक्स करने के लिए इस बोर्ड में और किसी भी कंपोनेट पे कोई आईशू नहीं है सारा होके है CPU RAM सही है सब कुछ ठीक है बस इसका सब्सकादन हो कि पीसेज है यह खरल ड़ रही हुए अंदर से तो यह होता है आप यूजर लोग हो तो भी केअरफिकस कट आप इंसर्ट या पिर रिमूब कर रहे हो तो अच्छे से लगा है कि नहीं, बोर्ट पर इंसर्ट है कि नहीं वो आप देख लेना जब ही अपन कर रह तो देख लेना थोड़ा सा गढ़बर हो जाता है तो यह शॉठ हो जाता है तो यह बहुत हीट हो चुका है यह नहीं बनेगा बॉर्ड तो यह देखता हूँ वीडियो अफ्लोट करूंगा कि नहीं बना के तो रखता हो बाद में देखेंगे चलो लभी वाल जैहिंद